दोस्तों नमस्कार, मैं आपका साथी nimishbhansali और bhaiya jikebol में आज बोल होंगे किसके? बोल होंगे इस देश के उन युवाओं के जिनके हाथ में है मोबाइल। क्योंकि अगर आप भारत में रहते हैं तो निश्चित रूप से आप ये समझ लीजिए कि आप लोकतांत्रिक देश में रहते हैं, एक डेमोक्रेसी इस देश में चलती है। लेकिन अब डिजिटलाइजेशन का दौर है तो डेमोक्रेसी भी जो है वो डिजिटल, डिजिटल डेमोक्रेसी हो गई है। तो डिजिटल डेमोक्रेसी से आप कितने परिचित हैं? ये आज के युवाओं के लिए या आने वाली पीढ़ी के लिए क्या सही मापदंड पर खरी उतर रही है? हमको ये देखना है, क्योंकि मोबाइल आपके हाथ में है, अब वो आपको ये नहीं बताता है कि सही क्या है गलत क्या है। अगर आप गलत पे क्लिक करते हैं तो वो आपको गलत के हजार रास्ते बताता है, और अगर आप सही पे क्लिक करते हैं तो सही के सही दस रास्ते बताता है। क्योंकि गूगल जो है वो सर्च इंजन हो सकता है, लेकिन गूगल इस देश में आज भी गुरु नहीं हो सकता, क्योंकि गूगल हमेशा आपको वही बताएगा जो आप मांगोगे, लेकिन गुरु आपको वो हमेशा वही बताएगा जो सही होगा। तो डिजिटल डेमोक्रेसी क्या है, बहुत सा यूथ है यहाँ पर और बहुत से जानकार हैं, इनसे हम जानते हैं। इधर, अ, महिलाएं हैं, युवतियां हैं, इनसे बातें करते हैं। क्या नाम है आपका?
बबीता।
बबीता जी, डिजिटल डेमोक्रेसी क्या होती है, क्या समझते हैं आप और कैसे ये, अ, लोगों के लिए हितकारी है या नहीं है?
डिजिटल एक ऐसा माध्यम है जिसे लोग इसका उपयोग कर तो रहे पर गलत तरीके से कर रहे हैं। मतलब गाँव में ऐसा है कि बस बच्चे गाने सुनते हैं और यूट्यूब ही देख रहे हैं, पिक्चर देख रहे हैं, यही देख रहे हैं, तो मतलब उसको सही तरीके से उपयोग नहीं हो रहा है। तो उसका उपयोग सही तरीके से करना चाहिए। जैसे मतलब अपनी पढ़ाई के लिए भी कर सकते हैं अपन, कोई गाइड या कुछ किताब वगैरह इसको देखना हो तो अपन सर्च करके अपना देख सकते हैं और अपन खरीद सकते हैं।
लोग जो है ज़्यादातर यूट्यूब का उप-, इस्तेमाल कर रहे हैं पिक्चर देखने के लिए, गाने देखने के लिए, लेकिन आप इसका सही उपयोग भी कर सकते हैं। आ, यहाँ भी हैं, आ, इनसे भी बातें करते हैं, कुछ कॉलेज के स्टूडेंट हैं। आपको क्या लगता है डिजिटल डेमोक्रेसी युवा सही उपयोग कर रहा है या नहीं?
उसे पता तो होना चाहिए कि सही और गलत होता कैसे है। जब तक हमें पता ही नहीं है कि इससे रिलेटेड लॉज क्या हैं और कैसे हमें इसे यूज़ करना चाहिए। जैसे फेसबुक पे हमें बार बार रिक्वेस्ट किसी को नहीं भेजना चाहिए, इस टाइप के बहुत छोटे छोटे लॉज हैं जिनके बारे में नॉलेज ही नहीं है लोगों को। तो हम कैसे डिजिटल डेमोक्रेसी को इमेजिन कर सकते हैं फ़िलहाल, क्योंकि जिसको रूल्स नहीं पता है, हमारी जो ड्यूटीज़ हैं वही नहीं हमें पता है, हम सिर्फ राइट्स की बात करेंगे तो सही नहीं होगा।
सही नहीं होगा। आप लॉ की भी स्टूडेंट हैं, थोड़ा सा साइबर लॉ के बारे में अगर हमारे, अ, दर्शकों को आप बताएंगे।
सर मेरा स्पेसिफिक नहीं है इसलिए मैं उसके बारे में कुछ अच्छे से नहीं बता सकती हूँ, बट हाँ लोगों को नॉलेज ही नहीं है। अ, जैसे कि अगर अभी हम बात कर रहे हैं कि सर ने बहुत सारी बातें बताई कि जैसे अ, पैसे कट जाते हैं ओटीपी बताने अ, बताने से, तो उसके बारे में भी लोगों को नॉलेज नहीं है कि अगर ट्वेंटी फोर आवर के अंदर ही हम इसकी अ, जो इन्फॉर्मेशन है वो बैंक को और पुलिस में, साइबर पुलिस है और जितनी भी हमारे यहाँ की पुलिसिंग है उसको बताएँगे तो शायद हमारा पैसा रिटर्न आ सकता है। तो ये सब चीज़ें हैं जो हमें नहीं पता है और हमें पता होना चाहिए।
पता होना चाहिए। और बैंकिंग जो है आजकल जो है वो भी ऑनलाइन हो गई है, तो कई बार जो है दुख का कारण भी हो जाती है, सिर्फ इसलिए कि हम जो है सही जानकारी हमें उस बारे में पता नहीं है। आप क्या कहना चाहती हैं?
जिस तरह निवेदिता ने बताया उसी तरह कुछ और लाइन जोड़ना चाहूँगी। बहुत सारे बच्चों को अभी ये नहीं पता है कि अकाउंट ओपन करने के लिए भी आपको अठारह साल का होना ज़रूरी है। वो अपने पेरेंट्स की आईडी को इस्तेमाल करके व्हाट्सएप अकाउंट ओपन कर लेंगे, फेसबुक अकाउंट, इवन जीमेल भी। तो इस तरह से अपना जो प्ले स्टोर है उसमें सबसे पहले जीमेल की आईडी मांगी जाती है, तो वो अपने पेरेंट्स की आईडी डालकर उसमें से बहुत सारे गेम्स इंस्टॉल कर लेता है जो कि उसके उपयोग के नहीं हैं। तो ऐसी बहुत सारी टर्म्स कंडीशन है जिसको बच्चों को हमें समझाना होगा और उसके बाद उसे डिजिटल यूज़ के लिए हमें मोबाइल देना चाहिए।
हाँ, बीच में ऐसा एक कोई गेम भी आया था जिसे खेलने के बाद कुछ जो है लोग सुसाइड की ओर जा रहे थे ना, ब्लू वेल गेम वगैरह, तो उन पर भी प्रतिबंध है, लेकिन ऐसा कोई कठोर कानून नहीं है।
ब्लू वेल गेम के बारे।
लेकिन जब आपके घर छोटा सा बच्चा होता है, भले ही वो साल भर का हो, आप उसके हाथ में एक मोबाइल दे देते हैं जिस पर वो कार्टून देखता है और बच्चा चुप हो जाता है। उस वक्त तो आपको खुशी होती है, लेकिन वो बच्चा उस बारे में जानता नहीं है कि इसमें गलत क्या है। और ऐसे बहुत से ऐड जो हैं, अनचाहे ऐड बार-बार आते रहते हैं। तो भारतीय शिक्षा प्रणाली में अभी तक जो है इसको बिल्कुल जो है अभी अनिवार्य नहीं किया गया है। इस बारे में अ, संदीप भट्ट जी हैं जो हमें जानकारी देंगे। अ, सर, आप क्या कहना चाहते हैं इस बारे
आ, मीडिया शिक्षा के साथ ही डिजिटल लिटरेसी भी हमारे देश में बहुत आवश्यक है। आ, लोगों को, खास करके जो बच्चे हैं स्कूल और कॉलेजों में पढ़ने वाले नौजवान हैं, उनको डिजिटल मीडिया के डूज एंड डोंट्स मालूम होने चाहिए। और बल्कि मैं ये समझता हूँ कि अब सही वक्त आ गया है जब तमाम राज्यों की स्कूली सिलेबस में डिजिटल लिटरेसी को हमें इंट्रोड्यूस करना होगा और डिजिटल साक्षरता पर हमें जोर देना होगा, क्योंकि हमारे आए दिन के जीवन में तकनीक का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। हम हर समय तकनीक का अनेक अनेक कार्यों के लिए उपयोग करते हैं। तो ये सही वक्त है कि जब हमें अपने बच्चों को, खास करके स्कूल और कॉलेजों के नौजवानों को बताना होगा कि डिजिटल तकनीक क्या है, उससे उन्हें परिचय कराना ज़रूरी है। और सिलेबस के द्वारा अगर हम ऐसा करते हैं तो मेरे ख्याल से ज़्यादा प्रभावी कदम होगा।
में? ज़्यादा प्रभावी कदम होगा। अमेरिका जैसे विकसित देश जो हैं, जहाँ पर जब भी चुनाव होते हैं तो वहाँ पर चुनाव का खर्चा भी जो है डिजिटलाइजेशन के द्वारा रोक दिया जाता है और एक सामूहिक मंच होता है जहाँ पर प्रतिनिधि जो होते हैं वो अपनी बात जनता के सामने रखते हैं और पूरा देश जो है वो उसे सुनता है। तो क्या भारत में ये संभव है? क्या भारत की सरकारें इस ओर ध्यान दे रही है कि डिजिटल डेमोक्रेसी, आप ध्यान दीजिएगा डेमोक्रेसी पर, तो हम डिजिटल डेमोक्रेसी की ओर जा रहे हैं कि नहीं? आसिफ सिद्दीकी जी हैं हमारे बीच में, आप बहुत अच्छे जानकार हैं, पत्रकारिता क्षेत्र से हैं, आपने बहुत काम भी किया है इस पर।
डिजिटल डेमोक्रेसी ये सही बात है कि हम बच्चों को तो जो बताएँ, जो चीज़ें होनी चाहिए उसमें, किन चीज़ों का आपको सर्च करना है, लेकिन इसके अंदर एक ऑप्शन ये होना चाहिए कि पेरेंट्स ये तय तय करें कि बच्चे किन चीज़ों को सर्च कर सकते हैं। एक उनका दायरा तय हो, इसके अंदर ऑप्शंस आने चाहिए। और रही बात दूसरी, जो आप बता रहे हैं कि विदेशों में डिजिटल से सारे भ्रष्टाचार को रोक रहे हैं, हालाँकि यहाँ पर हमारे यहाँ भी ये चीज़ हो सकती है अगर नेता चाहें तो। जनरली होता यह है कि हमारे वहाँ जितने भी ज़्यादा कानून बनते हैं वो नेता अपने फ़ायदे, अपनी पार्टियों के फ़ायदे के लिए बनाते हैं और इसके अंदर सुधार होनी चाहिए, एक नई जनरेशन को आगे आना चाहिए जो इन सुधारों को आगे ले जा सके।
तो एक नई सोच आना चाहिए और कानून जो है वो अपने फायदे के लिए ना बने, सभी के हित के लिए बने। महिलाओं के लिए बहुत शानदार काम करने वाली सीमा प्रकाश जी हमारे साथ हैं। आपने समाज में अपना एक अलग स्थान बनाया है और आप जानती हैं कि मोबाइल का कितना बेहतरीन उपयोग हो सकता है, डिजिटल डेमोक्रेसी कितनी अच्छी हो सकती है, पर क्या वो हो रही है, इस बारे में इनसे बात करते हैं।
मेरा नाम सीमा है और ये प्रोग्राम हमारा छः महीने से चल रहा है। हमारी सोच थी इसके पीछे कि सब लोग मोबाइल का बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं, डिजिटल का बहुत इस्तेमाल कर रहे हैं। मोदी जी का भी सपना था कि पूरा देश जो है डिजिटल होना चाहिए। तो एक हमारा प्रोग्राम था जो हमने ग्रामीण में चलाया कि ग्रामीण बच्चे क्यों इससे वंचित रह जाएँ, क्योंकि आज देखिए ना बैंक उनके भी शहर में है, उनको भी छात्रवृत्ति मिलती है तो बैंक में जाती है, उनको लेने में तकलीफ आती है। तो हमने सोचा ये कुछ सीखें। तो ये छः महीने का एक प्रोग्राम था तो बच्चों ने, ग्रामीण बच्चों ने, शहरी बच्चों को तो बहुत सारा मिल जाता है, उनको एक्सपोज़र हो जाता है, हमारे ग्रामीण बच्चों को नहीं होता है। तो हमने ये प्रोग्राम चलाया छः महीने का, जो बच्चों ने सीखा तो मुझे बड़ी खुशी है कि उन्होंने, हम बोलते ज़रूर हैं कि डिजिटल का बहुत ख़राब असर भी है, लेकिन हमारे ग्रामीण बच्चों ने इसको पॉजिटिव लिया। उनने उस यूट्यूब के ज़रिए बहुत सारे रोज़गार सीखे, बहुत सारे अपनी ट्रेनिंग ली उन्होंने। तो ये हमारा रहा कि हमें अच्छा मिला ग्रामीण बच्चों के साथ कि उन्होंने अपना जो दिमाग था या अपनी एजुकेशन को उन्होंने बढ़ाने में इसको मदद ली। और काफ़ी काम हुए गाँव में कि लोगों की पेंशन टाइम पे आने लग गई, उनको पता है कहाँ बोलना है, 108 जननी के लिए वो क्या कर सकते हैं या 100 नंबर क्या कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमारे गाँव के बच्चों ने सीखा और मुझे खुशी है कि वो भी डिजिटल में आज कुछ कदम तो चलने में हमारे साथी बन रहे हैं।
साथ ही बन रहे हैं। और इसके बाद जो एक वर्ग होता है, थिंक टैंक जो होते हैं, किसी स्कीम पर क्या सही हो सकता है और क्या इस वक्त हो रहा है, इस बारे में जानकारी देने के लिए प्रकाश जी हमारे साथ हैं। प्रकाश जी, मैं चाहता हूं कि आपका जो वक्तव्य हो वो कुछ डिजिटल डेमोक्रेसी को लेकर कुछ ऐसा हो जो हमारे जो दर्शक हैं उन्हें पहली बात तो ये समझ में आए कि डिजिटल डेमोक्रेसी क्या है और क्या भारत में इसका उपयोग हो रहा है।
देखिए, ये एक नया कॉन्सेप्ट था जहाँ हम दो बातें कर रहे हैं, डिजिटल और democracy. तो जब लोग इसको पहली बार सुनते हैं तो बड़ा अटपटा लगता है कि ये दो अलग अलग चीज़ें हैं, मगर इसी को जोड़ने की, इसी की तुकबंदी करने की कोशिश की गई कि इस माध्यम का इस्तेमाल कैसे लोकतंत्र को मजबूत करने में हो सके। इन द सेंस कि सोशल इनजस्टिस या सामाजिक अन्याय वो बहुत बड़ा है। स्कीम्स हैं, योजनाएं हैं, मगर लोगों तक पहुंच नहीं रही हैं, भ्रष्टाचार है, डिलेज हैं। तो यही सोशल मीडियम से हमने एक ब्रिज तैयार किया कि आप इसका इस्तेमाल करके सामाजिक न्याय कैसे पा सकते हैं, वो बहुत ज़रूरी है। उसके बिना लोकतंत्र मजबूत होगा नहीं। तो चाहे एजुकेशन का क्षेत्र हो, चाहे वो सोशल सिक्योरिटी का हो या फूड सिक्योरिटी का हो, तो ये जो डिजिटल डेमोक्रेसी की योजना हमने गांव में चालू की, आप विश्वास नहीं करेंगे, कई लोगों का राशन कार्ड बना, फूड कूपन्स मिला जो नहीं बन रहा था, और वो साधारण बच्चों ने हंड्रेड एट डायल किया या सीएम हेल्पलाइन का इस्तेमाल किया और वो हुआ और बहुत आसानी से हुआ। तो ये लगा कि एक ताकत है जो आने वाले समय में एक आंदोलन का रूप भी लेगी, जिसमें डिजिटल हथियारों का हम इस्तेमाल करेंगे।
करेंगे। तो कुल मिलाकर यही कहना चाहेंगे आप सभी लोगों से कि डिजिटल डेमोक्रेसी जो है इस देश में संभव है, लेकिन कब है? जब आप ये समझें कि सोशल मीडिया का उपयोग हम सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं। क्योंकि यूट्यूब पर वीडियो देखना, गाने देखना, फिल्में देखना आपके आनंद के लिए तो ठीक है, लेकिन आप उससे शिक्षा कितनी ले रहे हैं ये आपको भी सोचना होगा और ये आपको अपनी आने वाली पीढ़ी को भी बताना होगा, क्योंकि तभी हम जब एक बेहतर समाज की ओर आगे बढ़ पाएंगे। फिलहाल दीजिए मुझे यानी कि nimishbhansali को इजाज़त, कैमरामैन आदित्य बाथम के साथ। नमस्कार।